हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita IAS WaRriors पर। Class 10th की worksheet नंबर 24 सॉल्व करने वाले हैं हम Science की, वो भी English Medium में। और ये worksheet 28 August की है, यानी 28 August 2020 की है। तो इस worksheet में मैं आपको सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन करवा दूंगी, समझा भी दूंगी क्वेश्चन को आंसर के साथ और रिटर्न में दे भी दूंगी, जहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। उससे पहले हम थोड़ा सा चैप्टर को समझ लेंगे और मैं आपको चैप्टर को थोड़ा सा समझा दूंगी, जिससे आपको क्वेश्चन समझने में आसानी होगी। तो बेटा, जो हमने life process लास्ट worksheet में स्टार्ट किया था, life process आपके बायोलॉजी का चैप्टर नंबर 6 है, तो वो life process काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए आपको डीप में पढ़ाया जा रहा है। इसमें हमने लास्ट में क्या देखा था, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था आपने न्यूट्रिशन में, ठीक है, पिछले worksheet में। आज हम पढ़ने वाले हैं रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन से आप क्या जानते हैं? रेस्पिरेशन ब्रीद इन करते हैं, ब्रीद आउट करते हैं, क्या समझते हैं? रेस्पिरेशन करना क्यों ज़रूरी है हमारे लिए, तो आज उसी को समझते हैं। देखिए, respiration is a process by which living organism produce energy from food. अगर हम मैं सिंपल भाषा में बोलूँ कि हम सांस क्यों लेते हैं या ब्रीथ क्यों लेते हैं, तो एक बच्चा बोलेगा जो छोटा होगा या फिर जो पढ़ा लिखा नहीं है वो बोलेगा भैया हम जिंदा रहने के लिए सांस लेते हैं या जीने के लिए सांस लेते हैं। लेकिन अगर मैं एक Science के स्टूडेंट से पूछूँ कि बेटा हम रेस्पिरेशन यानी कि हम ब्रीद क्यों करते हैं, सांस क्यों लेते हैं, तो वो क्या बोलेगा कि ये कोई भी ऑर्गेनिज्म ब्रीद इसलिए करता है टू प्रोड्यूस एनर्जी, एनर्जी के लिए वो ब्रीद करता है। अब आप बोलेंगे एनर्जी और सांस लेने का क्या रिलेशन है, तो मैं आपको एक सिंपल भाषा में बता दूं कि जो आप खाना इनटेक करते हैं, फूड लेते हैं, लास्ट worksheet में आपने पढ़ा था, वो फूड हमारी बॉडी यूज़ नहीं कर पाती, उसको क्या चाहिए, हमारी बॉडी को हम बहुत कॉम्प्लेक्स देते हैं, तो उसको सिंपल में कन्वर्ट करके वो क्या बना देता है, ग्लूकोज बना देता है। आपको याद होगा C six H twelve O six, ये किसका फॉर्मूला होता है, ग्लूकोज का। और जो ग्लूकोज है ये हमारे सेल्स में चला जाता है, सारी नसों में, ब्लड वेसल्स में चला जाता है। अब इससे आपको एनर्जी नहीं मिलती। अब इस ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, मतलब इसको भी तोड़ा जाता है और उसके बाद एनर्जी रिलीज होती है। तो इसको ब्रेकडाउन करने के लिए, यानी इस ग्लूकोज को पकाने के लिए कह लीजिए या एनर्जी जलाने के लिए कह लीजिए, उसके लिए ज़रूरत होती है ऊर्जा की। तो जो कहाँ से मिलता है, ऑक्सीजन से। जैसे ही आप ब्रीद इन करते हो, ठीक है, ऑक्सीजन आपकी बॉडी में जाता है और आपकी बॉडी में और सेल्स के अंदर वो ग्लूकोज के साथ मिलता है और फिर क्या रिलीज होती है, एनर्जी। और वो एनर्जी, आपने खाना खाया, उससे बना ग्लूकोज, ग्लूकोज में क्या मिला, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन और ग्लूकोज मिला के आपको क्या दे देते हैं, एनर्जी। एनर्जी से जो मिलती है उससे आप क्या करते हो, बोलते हो, खाते हो, पढ़ते हो, लिखते हो, जो सारा काम करते हो इसकी वजह से करते हो। अब क्या हुआ, अगले टाइम आपने खाना नहीं खाया तो आपको एनर्जी नहीं मिलेगी।
मिलेगी, क्योंकि आपका सेल्स क्या करता है, थोड़ी एनर्जी आपको दे देता है और थोड़ी स्टोर करके रख देता है। कैसे? जैसे सुबह आपका ब्रेकफास्ट बनता है तो मम्मी क्या करती हैं, थोड़ा आपको खाने को दे देती हैं, थोड़ा पैक करके टिफ़िन में दे देती हैं। वैसे ही आपके ब्लड वेसल्स करते हैं, आपके सेल्स करते हैं, थोड़ा आपको उसी वक्त दे देते हैं और थोड़ा स्टोर करके रखते हैं कि आगे के लिए, कि आपने सही टाइम पे नहीं खाया तो आपके सेल्स आपको एनर्जी देते हैं ना, तो वही है। तो अब Science के लैंग्वेज में आप समझ गए ना रेस्पिरेशन किसे कहते हैं। चलिए देख लेते हैं। ब्रीदिंग का मतलब क्या होता है? गैसियस एक्सचेंज, यानी गैस का एक्सचेंज करना। Intake of oxygen from the atmosphere and release carbon dioxide. हम एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन ब्रीद इन करते हैं और रिलीज क्या करते हैं? सी ओ टू। और आपको पता होगा सी ओ टू कौन लेता है? प्लांट्स लेते हैं। प्लांट सी ओ टू को यूज़ करके क्या बनाते हैं? वो लोग अपना खाना बनाते हैं। दूसरा क्या है? Cellular respiration. सेलुलर रेस्पिरेशन क्या? Breakdown of simple food in order to release energy. Breakdown होता है सिंपल फूड का एनर्जी के लिए, जो मैंने आपको पूरा प्रोसेस समझाया कि जो आप सांस लेते हैं, ब्रीद इन करते हैं, तो वो ऑक्सीजन जाता है ग्लूकोज के पास और ग्लूकोज किस में कन्वर्ट होता है? एनर्जी में कन्वर्ट होता है। तो बेटा इसीलिए रेस्पिरेशन होता है। अब देख लेते हैं रेस्पिरेशन कितने तरह के होते हैं। रेस्पिरेशन दो तरह के होते हैं, एरोबिक, एनारोबिक। अब इनमें डिफरेंस क्या है वो देख लेते हैं। दो तरह की रेस्पिरेशन है, एरोबिक और एनारोबिक। तो देखिए इसका डिफरेंस हम कंपेयर करके यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है, थोड़ा सा समझ लेते हैं कि एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है कहीं पे भी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लिया कीजिए। और वैसे मैं इस चैप्टर का अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें पूरे चैप्टर को हम पढ़ेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत सारे बच्चों के डाउट्स हैं इसमें, तो हम उसे अलग से डिस्कस करेंगे मास्टर क्लास में। Take place in presence of oxygen. Aerobic कहाँ पे होता है? पूरी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है, मतलब जो ऑक्सीजन प्रेजेंस होती है वहाँ पे होता है एरोबिक रेस्पिरेशन। यानी कि जो आप ब्रीद इन कर रहे हो, यहाँ पे जो रेस्पिरेशन इस वक्त हो रहा है वो कैसा है? एरोबिक। एनारोबिक क्या होता है? Take place in absence of oxygen, यानी विदाउट ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? एनएरोबिक रेस्पिरेशन। अगर हम इसमें बात करें तो इसमें अकर्स इन माइटोकॉन्ड्रिया। ये कहाँ पे होता है एरोबिक रेस्पिरेशन? माइटोकॉन्ड्रिया में। अब रिमेंबर करिए नाइन्थ क्लास में आपने स्ट्रक्चर ऑफ सेल पढ़ा होगा, ठीक है, टेंथ में भी पढ़ते हैं। ये सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, यहाँ पे साइटोप्लाज्म लिक्विड भरा होता है और इसके अंदर छोटी-छोटी सेल ऑर्गेनलीज होती हैं। उन्हीं ऑर्गेनलीज में से एक का नाम होता है माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया को आपको याद रखना है कि इसको power house of the cell भी कहते हैं। आप आगे पढ़ेंगे कि माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell भी कहते हैं। तो कहाँ पे होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और जबकि इसमें एनारोबिक में क्या होता है? It occurs in cytoplasm and in yeast of the cell. ये कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म में और ईस्ट में होता है, ठीक है, ईस्ट डालते हैं ना तो ईस्ट में होता है। इसके अलावा अगर हम थर्ड कंपैरिजन की बात करें तो ये क्या करता है, अगर इसमें देखें तो एंड प्रोडक्ट क्या मिलता है? Carbon dioxide and water aerobic में।
जो आप ब्रीद इन कर रहे हैं वो कैसा है, एरोबिक है, तो उसका एंड प्रोडक्ट क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर। आप इसे देख भी सकते हैं। इसी वक्त अपने ऐसे हाथ, मुंह के आगे हाथ लगाइए और ऐसे सांस छोड़िए, तो उसमें क्या होता है आप देखेंगे एक तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, दूसरा वाटर। वाटर कैसे निकलता है, वाटर वेप की वेपर की फॉर्म में। हाथ पे आपको ज़्यादा पता नहीं चलता है, लेकिन आप मिरर के सामने, गाड़ी के शीशे के सामने अगर करते हैं तो थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला सा हो जाता है। वो क्या होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स होती है, यानी वाटर वेपर होता है, तो वो निकलता है क्या, ये बाई प्रोडक्ट्स हैं जो बाद में निकलते हैं। इसमें बात करें तो इसमें बाई प्रोडक्ट क्या होते हैं, इथेनॉल और लैक्टिक एसिड, ठीक है, ये इसके बाई प्रोडक्ट हैं। अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी के साथ रिलीज होती है। और इसमें क्या होता है, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, किसी भी रिएक्शन में जब ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन होता है, ऑक्सीजन के साथ मिलता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा हुआ है कि समथिंग प्लस ओ टू, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। और दूसरा उसका रिवर्स होता है रिडक्शन, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, याद होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है, और यहाँ पे क्या होता है, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होता है और हमें लैक्टिक एसिड और एनर्जी मिलती है। अगर हम एक और मेजर डिफरेंस की बात करें तो more amount of energy is release, one molecule of glucose produce 36 ATP of energy, यानी एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल, यानी आप नापते हो ऐसे एक मोल कितना एनर्जी देता है, 36 एटीपी। अब बोलेंगे एटीपी क्या है, एटीपी नापने का यूनिट है, मेजर करने का यूनिट है एनर्जी को। जैसे कि आप आलू लेते हो केजी में लेते हो, मिल्क लेते हो लीटर में, वैसे ही एनर्जी को हमारी बॉडी में मेजर करने का यूनिट है एटीपी। अगर हम बात करें इसमें, तो इसमें क्या होता है, one molecule two ATP energy release करते हैं। तो ये बेसिक क्या हो गया, इनका डिफरेंस हो गया। अब इसमें हम थोड़ा सा और आगे देखते हैं। ग्लूकोज पाथवे, ग्लूकोज ब्रेकडाउन का पाथवे है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा ध्यान से समझ लेना इस डायग्राम को, और एग्जाम में आपको बनाने को भी आता है तो थोड़ा सा ध्यान से समझ लें। जो आपकी बॉडी में ग्लूकोज बना, अब ग्लूकोज का मैंने बताया कि ब्रेकडाउन होगा और एनर्जी मिलेगी, तो उस ग्लूकोज का ब्रेकडाउन किस तरीके से होगा और एनर्जी कैसे मिलती है वो हम देखते हैं। सारे ऑर्गेनिज्म में एक तरह से वो ब्रेकडाउन नहीं होता, सब में अलग-अलग तरीके से होता है। तीन तरीका है, देखिए पहले इस स्टेप से इस, ये स्टेप वन है, ये स्टेप टू है और ये स्टेप थ्री है। तो बेटा आपका जो स्टेप थ्री है ना, ये अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग होता है। तो सबसे पहले तो हमारी बॉडी में बन गया ग्लूकोज, जो आपने खाना खाया डाइजेस्ट हुआ वो बन गया ग्लूकोज। ग्लूकोज का फॉर्मूला मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, C six H twelve O six होता है, मैंने लिख दिया है। उसके बाद फिर भी लिखो, क्यों, इसका आपको रिवीजन होगा। लिखो glucose C six H twelve O six. अब ये जो ग्लूकोज है ये आपकी बॉडी में सिक्स कार्बन होते हैं, तो इसलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है, क्योंकि कार्बन की क्वांटिटी कितनी है, सिक्स है।
अब क्या होगा, इट्स साइटोप्लाज्म, अब साइटोप्लाज्म में इसका ब्रेकडाउन होता है और ये क्या बनाता है, ये बनाता है पायरुवेट। पायरुवेट में क्या होते हैं, थ्री कार्बन होते हैं, यानी C three H four O three, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है पायरुवेट का। अब पायरुवेट तो सब में बन जाएँगे, चाहे एरोबिक हो चाहे एनारोबिक हो। ध्यान से समझना, आपकी बॉडी का ग्लूकोज है, पहला स्टेप वो पायरुवेट बनेगा, सी सिक्स से सी थ्री बनेगा, ठीक है। और ये सब में सेम होगा और थोड़ी क्वांटिटी ऑफ एनर्जी रिलीज होगी। इसके बाद अब डिवाइड हो जाता है तीन तरीके से, आगे बढ़ता है। कैसे बढ़ता है, एक तो है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, वो कंडीशन जहां ऑक्सीजन ना हो तो क्या होगा, तो क्या होगा, इथेनॉल बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और एनर्जी बनेगी, ठीक है। तीन प्रोडक्ट बनेंगे, ethanol, carbon dioxide, energy. Energy तो सबको मिलनी ही मिलनी है ब्रेकडाउन होने के बाद, ठीक है। तो ये कहाँ पे होता है, इसमें बचते हैं टू कार्बन। यहाँ पे कितना चला था ग्लूकोज, सी सिक्स, छः कार्बन चला था, यहाँ पे कितना हुआ तीन कार्बन और यहाँ पे दो कार्बन। अब देखिए अगर लैक ऑफ ऑक्सीजन, मतलब ऑक्सीजन मिल रही है लेकिन कम मात्रा में मिल रही है, तब क्या मिलेगा, लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी। ये कहाँ होता है, इसमें होते हैं थ्री कार्बन, ठीक है, तीन कार्बन बचते हैं। ये कहाँ पे होता है, ये आपकी बॉडी में होता है। मैं इसका आपको एक उदाहरण देती हूँ लैक ऑफ ऑक्सीजन का। जब आप ऐसे normal breathe in breathe out कर रहे हो तो, तो नॉर्मल आपका एरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है, ठीक है। लेकिन जब आप रेस में भागते हो, अचानक से बस आ गई, तेज से भाग रहे हो या किसी चीज़ के लिए रेस लगाते हो, भाग रहे हो, तो क्या होता है उस वक्त आप बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी को एनर्जी चाहिए, मतलब आपकी बॉडी एनर्जी जितनी दे रही है फाइव क्वांटिटी दे रही है, पर आपको कितनी चाहिए, टेन क्वांटिटी चाहिए। तो आपकी बॉडी जल्दी जल्दी एनारोबिक रेस्पिरेशन करना भी शुरू कर देता है, मतलब लैक ऑफ ऑक्सीजन में भी आपको एनर्जी देना शुरू कर देता है। उसकी वजह से क्या होता है, आप तेज़ दौड़ ले जाते हो, थोड़ा सा आपके पैर में दर्द सा महसूस होता है। वो किसकी वजह से होता है, क्योंकि आपके पैर में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है, बॉडी में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है, और वो जैसे ही थोड़ा रेस्ट करते हो, रिलीफ लेते हो, वो नॉर्मल हो जाता है और उस वक्त आपको एनर्जी मिल जाती है। इसीलिए जो एथलीट्स होते हैं या भागते हैं तो क्या होता है, उनमें ये वाली प्रोसेस और ये वाली प्रोसेस साथ साथ होती है, क्योंकि उनको नॉर्मल एनर्जी तो मिल रही होती है और साथ साथ ये लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी भी मिल रही होती है। ये आप महसूस करिए, एक रेस लगाइए या कुछ किलोमीटर भागिए या कुछ दूर भागिए तो ये आपको महसूस हो जाएगा, ठीक है बेटा। तो उसके बाद नंबर थ्री है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तीसरा चरण है कि अगर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन मतलब नॉर्मल कंडीशन में जैसे आप और हम ब्रीथ कर रहे हैं, इसमें बात करें तो क्या होता है, इसमें होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये हमारे सेल में एक ऑर्गेनेली है, यहाँ पे होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, oxygen, sorry carbon dioxide, water और एनर्जी रिलीज होगी। तो आप ये अपने आप को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं कि ये दोनों होती है, नॉर्मल सेल में ये वाला होता है, ठीक है, ये होता है ईस्ट में।
तो ये जो पूरा पाथवे है आपको क्लियर हो गया होगा और समझ में आ गया होगा। एक बार इसको अपने हाथ से कॉपी में बना के ज़रूर देखें, क्योंकि इससे पेपर में आपसे पूछता है कि इसका पायरुवेट का फॉर्मूला क्या होता है। फिर पेपर में आपसे पूछता है कि प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में अगर रिएक्शन होगी तो क्या-क्या बनेगा, तो आप बोलेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, एनर्जी। अगर लैक ऑफ ऑक्सीजन में बनेगा तो लैक्टिक एसिड, एनर्जी। अगर पूछेगा एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगा तो इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड, एनर्जी। तो एक ही डायग्राम से आपसे पाँच या छः क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछ सकते हैं। एक डायग्राम को बढ़िया से याद कर लो, चिपका लो, पेस्ट कर लो, कहीं से भी पूछे आप भूलोगे ही नहीं। थोड़ा सा अब आगे देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा एटीपी के बारे में बताया हुआ है। मैंने बताया ना कि जैसे नापने की यूनिट होती है, वैसे एटीपी क्या है, एनर्जी को नापने की यूनिट होती है, जिसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्रायोफॉस्फेट। ट्रायो मीन्स इसमें थ्री मॉलिक्यूल होते हैं, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, ट्रायोस्फेट कहा जाता है, और ये इसका फुल फॉर्म है। Form in which energy produce during the respiration, और रेस्पिरेशन के दौरान एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो उसकी आपको रिएक्शन लिख के बताई है, ठीक है। इसके अलावा on hydrolysis released energy, hydrolysis में एनर्जी कितनी, अ, रिलीज होती है उसका क्वांटिटी आपको लिख के दिखाया हुआ है, thirty three zero thirty point five kilo joule mole per mole. K J क्या होता है, किलो जूल। आपको याद है कि एनर्जी को नापने की यूनिट जूल होती है, और अगर के लिख देते हैं तो kilo joule per mole. Known as energy currency of cell, इसको एनर्जी का करेंसी भी कहते हैं। Currency that mean the quantity which we can measure, ऐसी क्वांटिटी जिसमें हम कोई चीज़ मेजर करते हैं वो उसकी करेंसी होती है। तो ये एनर्जी को मेजर करने की करेंसी है। Use to provide energy for other reaction in a cell, और ये एनर्जी देता है बाकी सेल में किसी भी काम को करने के लिए। तो ये आपका पूरा डिस्कशन हो गया। अब आपके फाइव क्वेश्चन आए हैं, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं फिर आंसर के साथ डिस्कस करेंगे। चलिए यहाँ पे आपको बताना है एटीपी का फुल फॉर्म, ये मैंने यहाँ पे आपको बताया। फोर में आपको पाथवे वाला क्वेश्चन एक्सप्लेन करना है, थर्ड और टू। अब हम सॉल्यूशन देख लेते हैं और सॉल्यूशन को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन वन में बोला है the energy currency of the cell is ATP, lactic acid, CO2, ADP। इनमें से क्या है जो एनर्जी की करेंसी है? अभी मैंने बताया आपको, तो आप लिखेंगे the energy currency of the cell is ATP। वैसे आप सिर्फ एटीपी, एटीपी भी लिख सकते हैं, ठीक है। आंसर आपने नोट कर लिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा है the breakdown of pyruvate, the breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water, energy take place in.
जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है तो पायरुवेट बनता है और पायरुवेट का ब्रेकडाउन होकर ये तीन क्वांटिटी मिलती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी। तो ये चीज़ कहाँ पर होती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी मिलती है? तो मैंने आपको बताया था एरोबिक रेस्पिरेशन में, और कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ठीक है। और ये एक सेल ऑर्गेनेली है। तो आप लिखेंगे the breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy take place in mitochondria. तो माइटोकॉन्ड्रिया को अच्छे से याद कर लो, इसको पावर हाउस भी कहते हैं। आंसर को नोट कर लो। वैसे मैं सारे आंसर टेलीग्राम पे भी डाल देती हूँ, तो अगर टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है तो आप ज्वाइन कर ले, क्योंकि अगर कोई क्लास छूट जाती है, कोई वर्कशीट छूट जाती है, तो आप वहाँ से जाके आंसर लिख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ आपसे पूछा है differentiate between aerobic and anaerobic respiration. दोनों में आपको डिफरेंस लिखना है। डिफरेंस कभी भी आपसे पूछा जाता है तो हमेशा टेबल बना के किया कीजिए, क्योंकि उससे आसानी होती है टीचर को समझने में और आपको याद करने में आसानी होती है, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे it take place in presence of oxygen. Aerobic respiration किस में होता है? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है। Anaerobic it take place in absence of oxygen, ठीक है। एक पॉइंट याद किया, प्रेजेंस ऑफ एब्सेंस ऑफ, याद हो गया दोनों पॉइंट। सेकंड क्या है? Aerobic respiration occur in mitochondria, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। Anaerobic respiration occur in cytoplasm, yeast cells में होता है, ठीक है। एंड प्रोडक्ट क्या होते हैं इसके? CO2 and water, यानी कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर होते हैं। जबकि इसके एंड प्रोडक्ट्स क्या होते हैं? अल्कोहल और लैक्टिक एसिड होते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज, यहाँ पे क्या होता है? ऑक्सीडेशन ग्लूकोज का कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, पूरा ग्लूकोज ऑक्सीडाइज होता है। जबकि यहाँ पे क्या होता है? इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होता है। तो बच्चों इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर टेलीग्राम पे नहीं है तो आंसर आपको नोट करने में हेल्प होगी। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको पूछा है explain the three pathway breakdown of glucose in living organism. मैंने आपसे कहा था ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। जो पाथवे होता है पायरुवेट का, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन कैसे होता है उसे एक्सप्लेन करना है। तो पहले आप उसको लिखेंगे, कैसे लिखेंगे? At first glucose which contain six carbon molecule is broken into cytoplasm of the cell in all organism. सबसे पहले जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनमें क्या होता है कि जो छः कार्बन वाला ग्लूकोज है वो कन्वर्ट होता है किसमें? पायरुवेट में। पायरुवेट मतलब तीन कार्बन वाले ग्लूकोज में आप कह सकते हैं। In this process we obtain three carbon molecule compound called pyruvate. इस प्रोसेस में हमें तीन कंपाउंड वाला कार्बन मिलता है जिसे पायरुवेट करते हैं। Further breakdown of pyruvate take place in different manner in different organism. उसके बाद का जो चरण है, स्टेप है थर्ड, वो अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग होता है, मतलब अलग ऑर्गेनिज्म में अलग होता है। उसके तीन तरीके हैं। First one, in absence of oxygen, अगर ऑक्सीजन के एब्सेंस में होगा तो उसमें इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन बनता है। लैक ऑफ ऑक्सीजन में लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनता है, और प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी बनता है। तो पहले आपने उसको डिफाइन किया कि कैसे होता है, फिर तीन प्रोसेस होते हैं उसको लिखा, और इसके बाद आप बेटा इसका डायग्राम भी ड्रॉ करोगे, ठीक है। पेपर में पूछा जाता है, अगर आपसे दो नंबर में पूछा जाता है, सिर्फ टू मार्क्स में, सुन लो, दो नंबर में पूछा जाता है तो खाली ये डायग्राम बना दो। तीन नंबर में पूछा जाता है तो आप स्टेटमेंट भी लिखोगे, डायग्राम भी बनाओगे। और एक नंबर में पूछा जाता है तो एक नंबर में पूछेंगे तो आपसे कोई एक ही पूछेंगे, ठीक है, इसमें क्या मिलता है, इसमें क्या मिलता है। और अगर पाँच नंबर में पूछेंगे तो डायग्राम भी बनाओ, स्टेटमेंट भी लिखो और अच्छे से समझाओ, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेके और पेन से पेंसिल से एक बार कॉपी में ज़रूर ड्रॉ करें इसको। पांचवें में पूछा है write the full form of ATP. ATP का फुल फॉर्म बताइए, वन मार्क्स का क्वेश्चन है। The full form of ATP is adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate, tri means three होते हैं इसमें मॉलिक्यूल, इसलिए इसे ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। इसको भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो बेटा यहाँ पर हमने worksheet नंबर 24 science की English Medium सॉल्व कर ली। कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लें जिससे आपको सारा कंटेंट मिलता रहे। और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि जो स्मार्ट क्लास की बात कही थी, मंडे से सब्जेक्ट की क्लासेस शुरू होने वाली हैं और उसके वीडियो अपलोड किए जाएँगे। तो science, मैथ, एसएसटी क्या टाइम टेबल होगा नाइन्थ क्लास का, क्या होगा टेंथ का, वो अपलोड कर दिया जाएगा संडे को। तो संडे को ज़्यादा से ज़्यादा उस टाइम टेबल को देख लें और शेयर कर लें, जिससे मंडे से आप क्लास अटेंड कर सकें। फर्स्ट टर्म के सारे चैप्टर पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा चैप्टर वाइज, जिससे अच्छे से पूरा कॉन्सेप्ट सबको समझाया जा सके और रिवीजन भी करवा दी जाएगी। ठीक है बच्चों, फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ लें। Thank you so much, bye bye.